है लो माई फ्रेंड्स मैं परवीन कुमार आप लोग को केमेश्टी कलासेज में स्वाधत करता हूं देखे दोस्तों आज जो है मैं आप लोग के लिए इन और गेनिक यानि और कारवानिक से अब्जेक्टिव लाया बहुत इंपोस्ट इंपोटेंट है दोस्तों पूरा पूला वीडियो देखे ठीक है दोस्तों और समझ में आए और अच्छा लागे मेरा वीडियो तो आप लोग लाइप करें और सेर करें ठीक है दोस्तों और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें कैंकि सब्सक्राइब करने स से होगा कि आप लोग के पास मेरा वीडियो का टुटिपी के साल बारी बारी से परूशते जाएगा ठीक है दोस्तों दखिए एक नमबर में है मांड वीधी द्वारा द्वारा मांड वीधी द्वारा तीन धातु कौन सा धातु का सोधन किया जाता है पुच्ता है कि मांड वीधी द्वारा कौन सा धातु का सोधन किया जाता है तो तीन धातु का सोधन किया जाता है जोन परिकल बीधी द्वारा जर्मेनियम धातु सुध किया जता है कौन सा धातु जर्मेनियम का जी होता है दोस्तों जर्मेनियम धातु सुध किया जता है जोन परिकल बीधी द्वारा जर्मेनियम धातु सुध किया जता है ठीक है दोस्तों अब एगए दखिए गयाययने किसका एस्क और पूछेगा तो Iska अधिक हो तो पीवी हैसी उस स्जा कर पीवी है मतलब सीजा कर आयस्क में उपास्थित असुद्धी को क्या करते है पुछेगा आप लोगों से कि आयस्क में पस्दिता सुधी निवने में कहलाता है तो क्या कहलाएगा गेंग अब दखिए पिर्थीवी की सत्वा पर सर्वादिक तर्थीवी कौन सा पाया जाता है एलमुनियम ठीक है दोस्तों अगर तर्थीवी की अलावा छोड़ करके या एसलोगों से कर दिया जा है कि कौन सा थातु पिर्थी पर सर्वादिक रूप में पाया जाता है तो वह होगा आपर दोस्तों एलिमेंट हिसे जबेर्स हें यह झालने की जदेत्साइब … चाथ पर यह यह थी पुसरेमिन देत्स अधर जबिदाना आटने यह उसे घठ सरी में सबस्रें। घर्मुनियम हुआ तो ही गारे लिए तुट रपक्रेशिच की होगा हुआ इस्पेलतिंग में धांटु इसे पेल तशाइड उसमें उपस्तित्र ह司bies अंब करते हैं कश्सकल में इदराबनशिल अज्याटिछ सुध्यां उपस्तित्र रहती है तो उनके निवारन के लिए तो उनके निवारन के लिए दरावब पदास में चनल के लिए अध्रवनसिर को उपस्तिती रहता है उसको हटाने के लिए निवार मतलब हटाने के लिए कौन सा पदा जिस पदार्ट को डालते हैं उसको द्रावत पदार्ट करते हैं अब आगे दोखिए प्रकिर्ती में उपलाद आयास्क से किसी तत्व को लाव पूरबक निश्कार्शित किया जा सकता किसी किसी तत्व को लाव पूरबक निश्कार्शित किया जा सकता किसे तो आयास किसे तत्व को लाव पूरबक निश्कार्शित किया जा सकता किसे तो आयास किसे तत्व को लाव पूरबक निश्कार्शित किया सकता जा सकता है यह हम नहीं का सकते हैं कि आयस के पहते हैं यह भी नहीं बोलेंगे लेकिन उसका परिवहासा गराव दे दे तो परिवहासा बता है इसको हम कहते हैं के रूप में बोलेंगे प्रकीर्ती में उपलग ठीक है दोस्तों जिस से किसी तत्र जिस से इसको हम पढ़ेंगे जिससे किसी तत्रों को लाव कुर्वत मिस्पार्शित किया जा सकता है उसे हम अयस्त कहते है अब दखिए धातुओं के सुद्धी करण की सबसे उत्तम विधी क्या है? कौन सा विधी है? देखिए एक बना और कोश्चा, धातु वो के सुधी कराने की सबसे उट्टम विधी, विधूत अपगाटन विधी हाई, धातु वाला कहे तो विधूत अपगाटन विधी गोलना है, ये चांदी हाई या सिल्वा, उजिता है सिल्वा धातु का निछाला किस विधी से किया या एजि का निछाला, या चांदी का निछाला, या जो चांदी हाई या धातु हाई, धातु का निछाला, चांदी धातु का निछाला, या चांदी शिल्वा धातु का निछाला, या धातु का निछाला, तो उसका निछाला, सैनाइड विधी से, सैनाइड विधी से किया ठीक है दोस्तों अब है Ti Titanium पलस आयोडाइड 2 आयोडाइड है इसका दो आयोडाइड को 500 केलवीन पर जो हम अभी क्लिया कराएंगे तो तीस्टेनियम टेटराइयोडाइड बनाएगा और फिर उसको हम 1675 केलवीन पर गर्म करेंगे तो तीस्टेनियम आयोडाइड पहले बा अब जो था दोस्तों को असुद था और अब जो बना है नया उप़ाद वह सुद है हमेशा हम लोग सुद मनाते हैं यह कौन सा विदी से संबंदी था पुछेगा तो हम लोग बोलेंगे बॉन आरकेल बीदी से संबंदी था यह एक्षन अगर आप लोगो दे दिया जायए औ या ज्ञान पलावन फेन कहां या ज्ञान पलावन बीधी सल्फाइट अयस्को के लिए पहिवत होता है पुछेगा कि अयस्को के फेन पलावन बीधी जो है कौन सा अयस्को के लिए होता है तो सल्फाइट अयस्को के लिए या बीधी लागू होता है ठीक है दोस्तो यदि मेरा वीडियो ये आप लोग को अच्छा लगे और पसंद आया हो और आप लोग इसे कुछ सीखे गाए तो इसे लाइप शेर और सब्सक्राइब अबस करें दोस्तो इसे हमें साहित होता है ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद